कंप्लीट कर लेते हैं ना, फिर उसके बाद जो है नेक्स्ट हम, अ, नेक्स्ट चैप्टर जो मैंने पीडीएफ डाल रखी है उसको देखेंगे, ठीक है। चलिए, अम, इक्वेशन ऑफ मोशन में दो हमने ड्राइव कर लिया था, तीसरा हम देखते हैं, ठीक है ना। यहीं देख लेते हैं, थोड़ी सी स्पेस इधर है। ग्राफ इस टाइप का कुछ बना था, सॉरी इस टाइप का कुछ ग्राफ बना था, है ना। इनिशियल वेलोसिटी you लिए थे, फाइनल वेलोसिटी we लिए थे, ठीक है ना, ऐसे कुछ, है ना। टी टाइम में ये गेन कर रहा था यू से वी, ये यू है, ये वी है, टी टाइम लगा था। ये इसकी लेंथ you है, यानी कि इसकी लेंथ भी यू होगी, और इस वाले की लेंथ क्या होगी, जब पूरा ये वी है तो इस वाले की लेंथ क्या होगी, v minus you. अब <coughs> distance covered is total area of this trapezium ना, तो distance covered is equal S total, uh, area इस ट्रेपेजियम क्या होगा, एक पैरेलल साइड ये है यू, पहले हाफ लिख लो या हाफ बाद में, होता क्या है half into, uh, half into what, sum of the parallel side into height. तो पहले sum of the parallel side लिख देते हैं। सम ऑफ पैरेलल साइड में एक यू है और एक पूरा ये वी है, यही दोनों तो पैरेलल हैं आपस में, तो u plus v sum of parallel side हो गया, इंटू हाफ होता है, हाफ पहले कर लेते हैं, इधर इक्वल इधर कर लो, ठीक है ना। S is equal half into u plus v into dist height कितनी दोनों के बीच में, ये टी है, ये टी तो है, जब ये टी है तो ये भी टी है, तो हमें ये इक्वेशन मिला। अब इसके आगे हम डिराइव करते हैं, देखिए हमें मिला था क्या, S is equal half into u plus v into T. अब equation of first equation of motion जो था वो v is equal u plus a t, ठीक है ना। तो यहाँ से टी की वैल्यू जब निकालेंगे तो v minus u by a आएगा, v is equal u plus a t. जब टी निकालेंगे तो ये जब ट्रांसफर होगा v minus you हो जाएगा, और ए जब ट्रांसफर होगा तो अपॉन में चला जाएगा, यानी कि टी की जगह v minus u by a रख सकते हैं। तो s is equal half v plus u into v minus u by a, ये v plus you है, है ना। अब ये टू ए इधर चला जाएगा, अपॉन में तो इधर आएगा, तो two A S is equal ये ए प्लस बी और a minus b, a square minus b square, यानी कि v square minus u square. तो ये प्रूव हो गया, two A S is equal v square minus या you square, हाँ, या v square minus v square is equal to A S, या ये भी लिख सकते हैं कि v square is equal u square plus two A S, है ना। तो ये थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन उसी ग्राफिकल मेथड से प्रूव हो गया। तो अब यहाँ तक हमने फाइनल कर लिया। अब एक टॉपिक केवल बचा हुआ है, ये यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, इसको ध्यान से देखते हैं, ठीक है ना।
उसके चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। फिर उसके बाद जो है we will see the next chapter जो हमने भेज रखा है, ठीक है ना। ठीक है बेटा, चलिए देखते हैं, लाइन बाय लाइन ही देख लेते हैं। हालाँकि लाइन बाय लाइन देखने का कोई मतलब है नहीं इसमें, क्योंकि मैं सब कुछ बता दे रहा हूँ। चलिए ऐसे ही बता देता हूँ, इसको आप रीड कर लेंगे फ्रॉम here to here. कोई डाउट हो तो पूछिए। यहाँ से यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन से यहाँ तक, यहाँ तक ख़त्म कर लेंगे आप, ठीक है ना। कोई डाउट होगा तो पूछिए। इस तरीके से चैप्टर खत्म हो जाएगा। एक्सरसाइज के क्वेश्चन में करवाऊंगा, ठीक है ना। चलिए यूनिफॉर्म सर्कुलर, पहले सर्कुलर मोशन का मतलब ये है, जैसे ये मान लो सेंटर है और ये कोई सर्कुलर पाथ है इस तरीके से, इस पर कोई मूव कर रहा है तो ये सर्कुलर पाथ होगा, और इस, इस मोशन को बोलते हैं रोटेशन, सॉरी रिवोल्यूशन। अच्छा, रिवोल्यूशन और रोटेशन में अंतर क्या है? जैसे मान लो रोटेशन मतलब अपनी एक्सिस पे घूमना, जैसे अर्थ अपनी एक्सिस पे रोटेट होती है, अपनी एक्सिस, जैसे ये अर्थ है, सॉरी कहाँ का अर्थ है ये, ये अर्थ है, ये इसकी एक्सिस है, तो इस एक्सिस, एक्सिस के राउंड मतलब अपना ही, अपने ही एक्सिस के राउंड ऐसे रोटेट होती है अपने में ही, ये तो रोटेशन होता है। एक होता है रिवोल्यूशन, जैसे सन ये है, सन के अराउंड ये पूरा अर्थ ही घूमता है ऐसे चारों तरफ, तो ये रिवोल्यूशन है। किसी बॉडी के चारों तरफ घूमना is revolution, और अपनी एक्सिस के ही अराउंड घूमना is rotation, ठीक है ना। तो अभी जो हम <coughs> सर्कुलर मोशन की बात करेंगे वो रिवोल्यूशन वाली की बात करेंगे। रिवोल्यूशन कैसे, ये मान लो सेंटर है, मान लो क्या है, हाँ, और इसके चारों तरफ कोई बॉडी रिवॉल्व कर रही है इस तरीके से, तो ये इस मोशन को बोलते हैं सर्कुलर मोशन, ठीक है ना, सर्कुलर मोशन। और यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कब होता है? यूनिफॉर्म मोशन आप समझते हो ना कि जब वेलोसिटी या इक्वल डिस्टेंस या इक्वल डिस्प्लेसमेंट कवर करे इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, तो यूनिफॉर्मिटी होती होता है ना। अब देखो ये बात समझ में आ गई, इक्वल डिस्टेंस ट्रेवल करे इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में तो यूनिफॉर्म मोशन होता है वो, और जब वो सर्किल में होगा तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है। Equal distance in equal time is uniformity, and अगर वो सर्किल में मूव कर रहा है तो वो यूनिफॉर्म हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखो ध्यान से मेरी बात, हम ये कंसीडर के चलते हैं कि इस रेडियस, मतलब ये जो सर्कुलर पाथ है जिस पे ये बॉडी मूव कर रही है, यहाँ से मूव करना स्टार्ट किया, इसका रेडियस are है, ठीक है ना, कंसिडर करते हैं। तो अगर, अगर कोई मनुष्य यहाँ से चलना स्टार्ट किया, यहाँ से चल के चलते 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 फिर यहीं पहुँच गया, तो डिस्टेंस, डिस्प्लेसमेंट क्या होगी और डिस्टेंस क्या होगा, ये मेरा क्वेश्चन है। तो डिस्प्लेसमेंट तो मैंने बता रखा है, जो कि कॉन्सेप्ट आपको वो ज़ीरो होगा, क्योंकि इनिशियल पोजीशन पे ही वो खुद पहुँच, खुद पहुँच गया, फिर से पहुँच गया, तो डिस्प्लेस कितना हुआ, ज़ीरो हुआ। लेकिन दूरी कितनी चला, ये पूरा दूरी चला ना उसका सरकमफ्रेंस, तो सरकमफ्रेंस कितना होता है, टू पाई are.
ये पूरी दूरी टू पाई आर हुई तो टू पाई आर डिस्टेंस चला, एक बार आके यहाँ पहुँचा तो। अच्छा ये मान लो <coughs> ये पूरी दूरी इसने टी टाइम में चली है तो इसकी स्पीड क्या होगी? Distance by time, two pi r by T is its speed, है ना। यही यहाँ एक फार्मूला दिया, इसलिए मैं इसको बता रहा हूँ आपको। ये देखिए ये वाला, ठीक है ना। अब एक चीज़ और समझने वाली बात है इधर, जैसे मान लो उसका चैप्टर ये ख़त्म हो जाएगा, समझना ही है केवल। फॉर एग्जांपल इसमें अगर यहाँ से कोई मूव करना शुरू कर रहा है यहाँ से, और फिर यहीं पहुँच रहा है ऐसे करके, और मान लो यहाँ से चलना स्टार्ट किया तो पचास किलोमीटर पर आवर था इसकी स्पीड या थी, है ना। यहाँ जब चलना स्टार्ट किया और थ्रू आउट द मोशन कहीं भी कम नहीं हुआ, वही पचास से शुरू किया उसने, करते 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 फिर पचास पे ही इसने ख़त्म किया। तो एक्सेलरेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये मेरा क्वेश्चन है। क्योंकि पचास से ही मूव कर रहा है तो आप लोग सोचेंगे कि एक्सेलरेशन तो हो नहीं रहा, क्योंकि पचास वेलोसिटी चेंज हो ही नहीं रही है, वेलोसिटी चेंज हो ही नहीं रही है, तो वेलोसिटी पचास ही है, तो वेलो पचास चेंज हो रहा है, सॉरी पचास चेंज नहीं हो रहा है, पचास ही पूरा मेंटेन कर रहा है, तो वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही, इसलिए एक्सेलरेशन नहीं होगा। लेकिन एक्सेलरेशन यहाँ होता है। जब हम आपसे बताए थे कि वेलोसिटी होता है क्या, मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन, तो अब मैग्नीट्यूड मान लो चेंज नहीं हो रहा है, लेकिन डायरेक्शन तो यहाँ चेंज हो रहा है, हर पॉइंट पे उसका डायरेक्शन देखो चेंज होगा, तो हर पॉइंट पे जब डायरेक्शन चेंज होगा तो वेलोसिटी भी तो चेंज होगी, तो वेलोसिटी भी तो चेंज होगी, क्योंकि वेलोसिटी मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन दोनों का सम होता है। तो यहाँ इस केस में जब पचास पूरा मूव कर रहा है तो मैग्नीट्यूड तो सेम है, लेकिन ये डायरेक्शन चेंज हो रहा है हर पॉइंट पे, इसलिए वेलोसिटी चेंज होगी, और अगर वेलोसिटी चेंज होगी तो एक्सेलरेशन होगा, ठीक है ना। तो ये मेरा समझाना था, ठीक है ना, समझाने का मतलब यही था। अब मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन है, दोनों में अगर चेंज होगा तो ऑब्वियसली वेलोसिटी चेंज होगी, तो जब वेलोसिटी चेंज होगी तो एक्सेलरेशन होगा। दोनों में से कोई एक भी चेंज होगा तब भी एक्सेलरेशन होगा, क्योंकि वेलोसिटी चेंज होगी, ठीक है ना। तो ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा था एक दो, बस आइए चैप्टर आपका फिनिश, इसको एक बार रिवाइज कर लीजिए। इसके एक्सरसाइज के क्वेश्चन हम करवाएँगे, लेकिन पहले वो चैप्टर नेक्स्ट क्लास से शुरू करेंगे। अगर कोई डाउट होगा तो you can ask. हाँ ठीक है, फिर thank you.